कच्च आलू से बने हुई एकदम नई रेसिपी जो आज तक आपने नहीं देखी होगी नमस्ते मैं हुशु समयत के आगी और मैं लेके आई हूँ आपके लिए एकदम नई रेसिपी तो चली बनाना शुन करते हैं कि इस रेसिपी को बनाने के लिए हम डू लेंगे और आलू को छील लेंगे छील करके हम इसके बारिक बारिक स्ञाइस काटे कुप हम इल्गें ने sı छिना रिक आप पारिक कट नहीं सकते हैं तो आपके गदाकुकिस लेले जिसे हमी चिप्स बनाते हैं और कर दो तो ये बहु पानी इनका और निकाल आती हूं जिससे बिल्कुल साफ हो जाया है देखे मैंने इने दोलिया है अब हम इने फैला लेंगे इस तरह से और कपड़े से पोस्ट देंगे इस बिल्कुल सुख जाने चाहिए अब हमें चाय वाली छलनी लेंगे और उसमें कोर्ण फ्लावर या आ करेंगे तो यह रोल नहीं होंगे और इन्हें टूथपिक लगा देंगे इस तरह तो और में आपको करके दिखा दिती हूं एक और इसे भी हम इस तरह रोल कर लेंगे अगर आपके चिप्स आलू छोटे है तो आप इन्हें डबल के लिए थोड़ा से लंपा रख ले और फ इसाला ही से तोड़ दे मैंने आज इसी तरह से किया था क्योंकि मेरे पास तोड़ते ही नहीं ती और एक कड़ाही में बिकुल गरम कर ले तेल जो भी आप लेना चाहते हैं प्लिकुल तेल गरम होना चाहिए और उसमें इने फ्राइख लें आप इन्हें डबल फ्राइ़ भी कर सकते हैं पहले आप इने फ्राइब कर लें हलका निकाल ले और फिर थोड़ी देर बाद फिर से फ्राइब कर दें तो यह बहुत अच्छे सिख जाएंगे लगेंगे जैसे बादा के लेर हो लेकिन का स्वाद उनसे बहुत ही ज्यादा बेतर है इस तरह से हम इने के ही बनाए है एक अलू मैंने बचा लिया था रूस कितने सारे बन गए है अब जो इनकी हमने टूत पिक लगाई थी वह निकाल लेंगे अब यह खुलने वाले नहीं है हमने सिर्फ इने इस तरह से गोल करने के लिए ही टूत पिक लगाई थी और इसी तरह से मैंने देखि और थोड़ा और थोड़ा सा चिले फ्लेक्स भी मेंन पर डाल देती हूं इस तरह से और इने हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप अपने बच्चों को फटा फटी ने बना के दे सकते हैं और यह देखिए इसी तरह से मैंने इने बना लिया है और आप चाहे इने किसी के नहीं हो तो लाइक कर दीजिएगा चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे यह वीडियो यहीं खत्म होती है मिलते हैं अगली वीडियो में थैंक्यू हाँ